Hello students, good evening to all. Students, twelfth of June को जो नोटिस आया है उसका नोटिस में इंस्ट्रक्शंस आई हैं कुछ, जो कि ओपन बुक एग्ज़ाम मोड में एग्ज़ाम होने जा रहे हैं, वो इंस्ट्रक्शंस आई हैं। इसमें मैं आपको तीन चार और भी एडिशनल बातें बताऊंगी, इसलिए वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर सुनना मेरी बात को। स्टूडेंट्स, फर्स्ट पॉइंट में ये मेंशन किया है कि जो एग्ज़ाम है आपका सिक्सटीन से सिक्सटीन ऑफ जून से स्टार्ट होने जा रहे हैं, वो दो सेशन में होंगे, मॉर्निंग एंड इवनिंग। मतलब कि आपका साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह बजे तक मॉर्निंग, इवनिंग जो आफ्टरनून जो होगा वो आपका डेढ़ बजे से साढ़े तीन बजे तक। ये दो घंटे आपको रिटर्न के लिए टाइम मिलेगा। बट इसके साथ साढ़े ग्यारह बजे आपका एग्ज़ाम ख़त्म हो जाता है तो कोई उसमें भाग दौड़ नहीं करनी, आपके पास एक घंटा एक्स्ट्रा मिलता है। मतलब साढ़े बारह बजे तक आपके पास टाइम होता है कि आप अपलोड कर दो, ठीक है स्टूडेंट्स। और जो इवनिंग है वो भी साढ़े चार बजे तक आपके पास टाइम होता है कि आप अपलोड कर दो, स्कैन वगैरह करके डॉक्यूमेंट्स को, आपको एक घंटा एक्स्ट्रा ज़रूर मिलता है। Second point student, date of examination जो मेंशन करी है एडमिट कार्ड पे वो डिफरेंट हो सकती है, इसलिए मैं आपको बार बार यही रिपीट करती हूँ, अगर अमेंडमेंट आती है तो आप उसको, अगर आप अमेंडमेंट नहीं देख पाते तो आप मेरे चैनल पे हो तो आप नोटिफिकेशन ऑन करके रखो, क्योंकि अमेंडमेंट आती है तो मैं ज़रूर पोस्ट कर देती हूँ। मैं चाहे अपने कम्युनिटी टैग में लिख देती हूँ, चाहे मैं अपने वीडियो बना के अपलोड कर देती हूँ। स्टूडेंट्स, थर्ड पॉइंट है, क्वेश्चन पेपर जो होगा वो आपने as per the date sheet ही जो है वो फॉलो करना है। ये नहीं है कि मेरा एडमिट कार्ड में वो डेट शॉर्ट हो शो हो रही थी, एडमिट कार्ड वाले दिन का आप देखो और डेट शीट के अकॉर्डिंगली एग्ज़ाम आपका पहले हो जाए। आपका एडमिट कार्ड वाला डेट जो है वो कहीं लिख के रख लो, बट उसमें अगर अमेंडमेंट आती है तो स्टूडेंट्स आपका जो डेट शीट है, एक्चुअल डेट शीट वाला जो पेपर है ना वो ध्यान रखना, ठीक है। और एडमिट कार्ड में से इतना हिंट मिल जाता है आपको कि आपने जो एग्ज़ाम देनी है, मतलब कभी-कभी चेंजेस आते हैं, ये नहीं कि हाँ चेंजेस आए ही आए, कभी-कभी आते हैं, तो वो अमेंडमेंट जो है वो ध्यान में देखा करो और उसमें देखा करो कि अगर आपका एग्ज़ाम चेंज हुआ है तो that's mean आपने एग्ज़ाम जो है एडमिट कार्ड वाला नहीं करना, आपने जो अमेंडमेंट आई है, कोई एडिशन हुआ है या कोई क्लैश हो रहा है पेपर, तो उसके अकॉर्डिंगली आपने एग्ज़ाम को अटैम्प्ट करना है, ठीक है स्टूडेंट्स। थर्ड में यही बताया गया है कि आपको पंद्रह मिनट पहले क्वेश्चन पेपर जो है वो आपका PTU exam dot com पे आपको लॉगिन करना है वहाँ पे, और थर्टी मिनट्स जो मतलब थर्टी मिनट्स के बाद अपने आप वहाँ से क्वेश्चन पेपर गायब हो जाएगा, मतलब मैजिक हो जाएगा वहाँ पे, ख, ख, वहाँ से गायब हो जाएगा, डाउनलोड नहीं होगा। आप क्लिक कभी करोगे ना तब भी डाउनलोड नहीं होगा। वो एक आपका ये पॉइंट है कि आपने क्या करना है, फ़ोटो क्लिक करके रख लेनी है क्वेश्चन पेपर की, जहाँ उसका स्क्रीनशॉट लेके रख लेना है, उसमें कोई घबराने की बात नहीं है कि आपके पास क्वेश्चन पेपर नहीं रहेगा। आप बहुत स्मार्ट हो, स्मार्टफोन यूज़ करते हो तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। Fourth point, after two hours of examination students, मतलब दो घंटे के पास आपने क्या करना है, अपलोड करना है स्कैन आंसर शीट्स को, ठीक है, पोर्टल में। Then uploading finish होने के बाद एक मतलब एक घंटा आपको मिलेगा ना एक्स्ट्रा, उसमें आपने स्कैन करना है, उसके बाद अपलोड करना है, उसके बाद आपने सारा जो भी प्रोसीजर है फॉलो करना है, ठीक है। अगर सपोज मान लो उस टाइम पे आपकी शीट नहीं, किसी वजह से नेटवर्क डाउन है, आपकी शीट साइट ओपन नहीं हो रही है, जब कुछ भी कोई भी इशू आता है तो आपने I K G P T U O B E A S at the rate Gmail dot com यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लो। ये ईमेल आईडी पे आपने एक घंटे के अंदर अंदर, जो एक घंटा आपको एक्स्ट्रा मिला है, उस एक घंटे के अंदर अंदर आपने शीट, अपनी आंसर शीट जो है वो पीटीयू को यहाँ पे भेज देनी है, ठीक है। स्टूडेंट्स फिफ्थ पॉइंट में ये यही लिखा है कि स्टूडेंट जो है आ, वो भी खुद रिस्पॉन्सिबल ही होगा पोस्टिंग के लिए, मतलब कि वो अपनी जो ओरिजिनल शीट्स हैं वो आफ्टर अपने लास्ट एग्ज़ाम पे अपना पोस्ट कर दे। अब पोस्टिंग का टाइम क्या है वो भी मैं आपको बताती हूँ। जैसे सपोज़ आपका मॉर्निंग को एग्ज़ाम ख़त्म हो जाते हैं, ठीक है, आपने इवनिंग को पोस्ट करना है। अगर इवनिंग को ख़त्म होते हैं आपने नेक्स्ट डे करना है पोस्ट, ठीक है। अगर नेक्स्ट डे सपोज मान लो आपका एग्ज़ाम आ जाता है रिपेयर का, जहाँ फिर आपका एग्ज़ाम आ जाता है, कोई आपका अदर एग्ज़ाम आ जाता है, जहाँ फिर सैटरडे संडे आ जाता है, जहाँ कोई हॉलीडे आ जाती है, तो फिर आप उससे भी नेक्स्ट डे कर सकते हो, वो कोई दिक्कत नहीं है। बस वर्किंग डे में आपने करना है, ठीक है, अपने एग्ज़ाम के बाद। उसमें कुछ हॉलीडेज़ आ रही हैं वो कोई इशू नहीं है, आप उसके नेक्स्ट डे कर सकते हो। उसके बाद स्टूडेंट्स उसके बाद आपने जब आप करोगे, अपलोड करोगे, उसके बाद अपलोड करने के बाद आप जब जिस दिन आपका लास्ट एग्ज़ाम होगा, मतलब सपोज मान लो आपके रेगुलर का लास्ट एग्ज़ाम है, उस दिन आपको स्पीड पोस्ट करना है। जिस दिन आपका लास्ट मतलब रिपेयर का लास्ट एग्ज़ाम है तब आपको स्पीड पोस्ट करना है। वो स्पीड पोस्ट जो करना है उस पर आपको रसीद मिलेगी, वो रसीद को रिसिप्ट को आपने अपलोड करना है अपनी आईडी पे, ठीक है। रिसिप्ट और अपलोड का आ, आ जाएगा वहाँ पे ऑप्शन, वहाँ पे अपलोड कर देना है। उसके बाद आपने ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद आपको वहाँ पे वेरीफाई का ऑप्शन भी आ जाएगा, आप वहाँ पे क्लिक करके देखना, आपकी थोड़ा सा शो हो रही है, आधी आधी से भी आधी फोर्थ हिस्सा आपका शो होगा शीट का, अगर शो होगा that's mean आपने वेरीफाई में ओके लिख देना है, ठीक है। नेक्स्ट स्टूडेंट्स, इनवेल्प जो है उसमें मतलब कि आपका ए फोर शीट्स जो है, ए फोर शीट का इनवेल्प मतलब होना चाहिए आपका, एटलीस्ट उसमें जो शीट्स डाल रहे हो वो इनवेल्प जो है वो क्लोथ लाइनिंग वाला प्रेफर करना, 98% वही प्रेफर करना, कोशिश करना कि वही मिल जाए। अगर एट the end आपको फिर भी वो नहीं मिलता है तो आप मार्केट से सिंपल भी दूसरा भी परचेज़ कर सकते हो अपने रिस्क पे। मतलब कि रिस्क क्या है उसका कोई ये नहीं कि आपका रिजेक्ट हो जाएगा, रिस्क यही होता है कि वो फटने का डर रहता है, कुछ शीट्स ज़्यादा होती है इसलिए उसका थोड़ा सा डर रहता है। आंसर शीट जो मतलब आपने इन्वेल्प जो है वो बाहर ऐसे हेडिंग लगा देना है, answer sheet for नवंबर 2020। अगर आपके एग्ज़ाम रेगुलर के हैं तो अप्रैल 2021 एग्जामिनेशन, अगर रिपेयर हैं तो नवंबर 2020, ठीक है, अगर जो जिनके पेंडिंग एग्ज़ाम पड़े थे। उसके बाद ये एड्रेस आपने, इसकी मैंने वीडियो में इसमें एक बार फिर भी मैं डाल दूँगी वीडियो कमेंट में या डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूँगी। स्पीड पोस्ट की वीडियो अलग से बनाई है मैंने, एक वीडियो मैं स्पीड पोस्ट की भी डाल दूँगी, एक वीडियो मैं पेज फॉर्मेट की भी डाल दूँगी, इसमें मैं डाल दूँगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से चेक कर लेना, ठीक है। स्टूडेंट्स सारी की सारी वीडियोस मेरी पड़ी हुई हैं, उसकी आप ये मत मतलब कमेंट में ये मत मेंशन करा करो कि मैम इसकी भी वीडियो अपलोड करो, इसकी भी करो, इसकी भी करो। मैंने ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस एक एक स्पेसिफिक पॉइंट की वीडियो बना बना के मैंने डाली हुई हैं, ठीक है। आ, उसके बाद स्टूडेंट्स आपने क्या करना है, जब आप जब मतलब कि अपना आ, एक बात उन्होंने ये बोली है कि जब आप सेंड सेंडर की इंफॉर्मेशन लिखोगे वहाँ पे अपना name, roll number, branch, semester और अपना एड्रेस विद मोबाइल नंबर, वो बहुत ज़रूरी होता है वहाँ पे मेंशन करना, ठीक है स्टूडेंट्स। उसके बाद सेवन्थ पॉइंट, अच्छा यहाँ पे पेज फॉर्मेट पे ध्यान देना, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे बच्चे बहुत सारी गलती करते हैं, यहाँ पे ध्यान देना। White colour and A four sheet जो है वो आपने अरेंज करनी है। हर एक sheet each and every students मतलब कि अपनी अपनी अरेंज करेगा, खुद अरेंज करेगा, कोई कैंपस नहीं देगा। और आ, कम जो टोटल शीट्स हैं वो ट्वेंटी शीट्स का सेट होगा आपके पास, मतलब कि सेट नहीं, सेट का मतलब कि आपके पास ट्वेंटी शीट्स होंगी, ठीक है, एक पेपर के लिए, एक एग्ज़ाम के लिए मैक्सिमम आप ट्वेंटी शीट्स यूज़ कर सकते हो। और वो ट्वेंटी शीट्स की जस्ट फ्रंट साइड साइड ही यूज़ करनी है, ठीक है। उसमें क्या मेंशन करना है, उसमें आपने फर्स्ट पेज पे आपने फोर थिंग्स मेंशन करनी है, ठीक है। फर्स्ट पे आपने मेंशन करना है roll number, subject M code, signature and page number, ठीक है, ये आपने करना है, ठीक है। यहाँ पे छोटी सी मिस्टेक मतलब कि आप करते हो जब मतलब कि आ, क्या करते हो आपको आ, जो मतलब कि आ, यहाँ पे मेंशन किया है कि फर्स्ट पेज पे ही मेंशन करना है एज़ पर सैंपल शीट, मतलब कि आपको फर्स्ट शीट पे ही ये सब लिखना है, ठीक है। क्या क्या लिखना है, roll number, subject M code, signature on first page at the bottom, page numbering at the bottom, ठीक है, ऐसे इसको मेंशन करना है। तो स्टूडेंट्स इसमें मिस्टेक्स आप करते हो कि आप मॉक टेस्ट वाली शीट उठा लेते हो, वो आपकी मॉक टेस्ट में जा चुकी है, मॉक टेस्ट की अलग शीट है, यहाँ पे आंसर शीट जो आपकी अलग है, ठीक है। बाकी शीट्स पे आपको अगर आपने मतलब कि पेज नंबर मेंशन करना तो आप कर सकते हो, वो कोई दिक्कत नहीं है। बाकी इसमें कुछ भी आपको मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है।
उसके बाद स्टूडेंट्स क्वेश्चन पेपर जो है will carry eight marks, eight marks का होगा, सॉरी एट क्वेश्चंस होंगे, फाइव मार्क्स का क्वेश्चन, फाइव क्वेश्चन करने होंगे उसमें से। और हर एक क्वेश्चन जो होगा आपका अकॉर्डिंग टू जैसे सेवेंटी फाइव है ना, सेवेंटी फाइव का फिफ्टीन मार्क्स का बनेगा आपका, तो फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन होगा। अगर आपका मतलब मार्क्स अगर सेवन, तो वैसे तो मोस्टली जो जितने भी पेपर आ रहे हैं सेवेंटी फाइव मार्क्स के आ, आ रहे हैं, उसमें फिफ्टीन मार्क्स का एक क्वेश्चन बनता है आपका, मतलब आपको वहाँ से पाँच क्वेश्चन करने होते हैं। तो स्टूडेंट्स हर एक क्वेश्चन के लिए आपको सिर्फ दो घंटे मिलेंगे, ठीक है, क्वेश्चन पेपर के लिए, ठीक है। क्वेश्चन पेपर जो आपका सब्जेक्टिव ही होगा, कोई ऑब्जेक्टिव नहीं होगा उसमें, और इक्वल मार्क्स के ही क्वेश्चन आएंगे। अगर एक क्वेश्चन फिफ्टीन मार्क्स का है that's mean सभी फिफ्टीन मार्क्स के हैं, ठीक है। इसमें आपने ब्लैक पेन ही यूज़ करना है, कोई और पेन यूज़ नहीं करना, ब्लू पेन नहीं यूज़ करना, ओनली ब्लैक पेन, ठीक है। इलेवेंथ पॉइंट में ब्लैक पेन भी स्टूडेंट्स बॉल पेन प्रेफर किया करो। जेल में कई बारी फैल जाता है, इंक फैल जाती है, कई बारी स्कैनिंग टाइम भी प्रॉब्लम आती है, स्कैनिंग टाइम भी जब स्कैन करते हैं तो जेल से प्रॉब्लम आती है, आप बॉल पेन को प्रेफर किया करो, ठीक है स्टूडेंट्स। उसके बाद इलेवेंथ पॉइंट जो है, candidate to attempt the question paper from home, ठीक है, मतलब कि कहीं से भी कर सकते हो, ये नहीं कि अपना घर, आपके घर में नेटवर्क नहीं आ रहा और कोने में बैठ के बैठ के पेपर दे रहे हो, ऐसा नहीं है, आप कहीं भी पेपर कर सकते हो। ए फोर साइज़ जो शीट है वो आपने प्रेफर करनी है और उस पर अपने मतलब हैंड राइटिंग से उसकी लिमिट बताई है उन्होंने ट्वेंटी शीट्स की, और उन्होंने बोला कि ओनली वन साइड, एक ही साइड आप फ्रंट साइड ही यूज़ कर सकते हो, ठीक है, फ्रंट साइड ही यूज़ करनी है और ट्वेंटी शीट्स मैक्सिमम है, कम मिनिमम आपकी एक शीट भी जाएगी, ठीक है। मतलब आप चाहते हो कि नहीं पेपर लिखना, एक शीट में भी दे सकते हो, ये नहीं है कि ट्वेंटी की ट्वेंटी आपको बोला है तो ट्वेंटी, बाकी नाइनटीन शीट आप खाली उसमें अटैच कर दो, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। ट्वेल्थ पॉइंट है कि अगर students, any student found attempting answer sheet from any person, मतलब वो तो आपका पता ही है स्टूडेंट्स, आपका जो रिज़ल्ट डिले होता है, रिज़ल्ट नहीं आता, यूएमसी बनती है, उसका रीज़न यही होता है कि आप अपना पेपर जो है किसी और से लिखवा लेते हो। ये कैसे पीटीयू कैसे ये चेक करता है, आपके मॉक टेस्ट से उनको पता चल जाएगा। पहले तो आपका मॉक टेस्ट जो होगा उसकी हैंड राइटिंग मैच होगी आपके ओल्ड शीट से, then उसके बाद आपकी फाइनल शीट जो है वो उस मॉक टेस्ट के साथ मैच होगी। तो ऐसा मत सोचिए कि पीटीयू को पता नहीं चलता, हैंड राइटिंग का बिल्कुल पता चलता है। यही स्टूडेंट्स ये इंस्ट्रक्शंस हैं आपकी, बहुत ध्यान से इसको एक बार देखना। यहाँ पे बहुत सारे बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं सेवन्थ पॉइंट पे, ठीक है। लास्ट टाइम सच में कंफ्यूज पीटीयू ने भी किया था, मैं बोलती हूँ ये बात को because किया था। लास्ट में कुछ और वर्डिंग लिखी थी, अब कुछ और लिख रहे हैं, अब मतलब उन्होंने रिवाइज्ड भी इंस्ट्रक्शंस डाली थी।
बट अब उन्होंने ये मेंशन किया कि फ़र्स्ट पेज पे आपने जो है सारा फॉर्मेट रखना है, roll number, M code, signature, page number का, ठीक है। बाकी किसी पेज पे भी आपने कुछ नहीं लिखना, आप सीधा सीधा अपना पेज नंबर डालोगे, पेज नंबर तो डाल सकते हो यार, मतलब वहाँ तो वन टू थ्री लिखोगे तभी पता चलेगा सीक्वेंस वाइज, है ना। तो बाकी आप कुछ नहीं लिखोगे, ठीक है। स्टूडेंट्स क्लियर हो गया आपको? होप आपको क्लियर हुआ होगा। थोड़ा गुस्सा मत करना, मैंने आज थोड़ा बीच में बोल भी दिया है। तो स्टूडेंट्स अपना ध्यान से पेपर देना। I wish कि आप सब ऑल क्लियर हो जाओ और ध्यान से पेपर करो। बहुत ही मैं माइनर माइनर सी मिस्टेक्स आप कर देते हो। अपलोडिंग ऐसे हफड़ा तफड़ी में गलत क्वेश्चन पेपर ही मत अपलोड कर देना, अपलोडिंग टाइम पे ध्यान रखना। आप ये छोटी छोटी सी मिस्टेक्स कर देते हो ओबी मोड में, बस यही होती हैं और कोई दिक्कत नहीं होती। अगर आपका एग्ज़ाम जो है वो कोई भी आपको डाउट लगता है उस टाइम पे आप मुझे कमेंट करो। कमेंट करके अगर आपको कमेंट में रिप्लाई नहीं आता है आप मुझे मेल करो ईमेल आईडी पे, Bindu B I N D U Bindu R X two two digit वाला टू, ठीक है, at the rate Gmail dot com. ये आईडी आपको मेरे अबाउट सेक्शन में ईमेल का सिंबल बना होगा वहाँ से भी मिल जाएगी। वहाँ पे क्लिक करके आप वहाँ से मुझे कोई भी डाउट भेज सकते हो। कोई ऐसा वैसा मैसेज मत करना, सिंपल जो आपका डाउट है वही क्लियर करने के लिए। बट ये नहीं है कि आप कमेंट ना करो, सीधा मुझे मेल ही करते रहो। कमेंट आपको मैं रिप्लाई कमेंट का जल्दी देती हूँ इंस्टेड ऑफ ईमेल्स, बिकॉज़ मैं मुझे पता है अगर ये मैंने चैनल ओपन किया है तो मैं उस पर ज़्यादा ध्यान देती हूँ, ठीक है। Thank you, all the best to all students and please ध्यान से पेपर करना और वीडियो को लाइक आपकी विश है, शेयर ज़रूर कर देना बिकॉज़ ये सबके लिए इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं। एंड बस इतना ही, all the best to all students.